कहा कि जीवन में आप चाहे कुछ भी कर लो, लेकिन हमारे सास्तकार भगवन कहते हैं कि तीन चीज आपकी डिश्टब हो ऐसा एक भी काम मत करना कि जीवन में आपको कितना दोड़ना है, कितना भागना है, कहां तक पहुच रहा है, पैसे के पीछे कितना समय लगाना है, परिवार के पीछे कितना समय लगाना है, धर्म के पीछे कितना समय लगाना है, गुरू के पीछे कितना समय लगाना है, मित्रों के पीछे कितना समय आप तय करो, आपका जीवन है, आप अपनी विवेग बुद्दि से निर्धारित करो, कि जीवन में करना क्या है, लेकिन सास्तकार भगवन कहते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, तीन चीजे हमारी डिस्टरब नहीं होने जाए, यदि यह डिस्टरब होती है, जो भी काम से वो काम छोड़ देता, क्योंकि यह तीन चीजों के इर्दगिर्ध हमारा जीवन चलता है, यह तीन चीजों से हमारा जीवन बनता है, यह तीन चीजे हमारे जीवन को विगारती है, तो यही तीन चीजे हमारे जीवन को सजाती हैं, सवारती है और इसलिए सास्तकार भगवन कहते है आपकी मर्जी है उतना दौर आप चाहो वो करो जीवन में लेकिन जहां आपको पता चले कि तीन चीजे डिश्टब हो रही है वहां कई न कई कई न कई फुल स्टॉप रखना होगा और यही त्यास गवाहे जिसने यह तीन चीजों को डिश्टब कर दिया उसने जीते जी अपने जीवन को नर्क बना दिया मैं तो कई बार कहता हूँ कि स्वर्ग और नर्क तो बहुत दुर की बात है हम चाहे तो यही जीवन को स्वर्ग बना सकते है और यदि हम न समझे तो यही जीवन नर्क बन जाता है और इसलिए हमारे यहां कहा गया कि जिन्दगी सावनानी चे तोय भैला मजानी चे गुजराते में लिखा का जिन्दगी बड़ी छोटी है लंबी नहीं है पहले जीवन बड़ा लंबा होता था परमात्मा आदिनात कायूश से हम देखे हजारों लाकों गिंती न कर पाए इतने सालों कायूश थी था लेकिन आज के जीवन की कलपना की जाए आज के जीवन के उपर द्रश्टी बात की जाए बड़ा छोटा जीवन पचास साल, साट साल, सत्तर साल, असी साल पे तो हमको खुद को लगता है कि बहुत हो गया, अब अब तो परमात्मा बुला ले और इसलिए लिखने वाले ने लिखा कि जिन्दगी सावनानी छे तो है भईला मजानी छे कहाँ छोटी है लेकिन फिर भी मजेदार है जिन्दगी सावनानी छे तो है भईला मजानी छे जो जीवता आवड़े तो खा कि जिन्दगी छोटी है मान लिया जिन्दगी मजेदार है लेकिन कब मजेदार है यदि जीना आए तो जिसको जीना आता है उसके लिए जिन्दगी का एक एक दिन आनंद से कटकरा है और जिसको जीना नहीं आता उसको जिन्दगी की एक एक पल मुश्किल इसे काटनी पड़ती है समझना जिन्दगी सावन आनी चे तो आई भाईला मजानी चे जो जीवता आवडे तो यदि हमें जीवन जीना आए तो जीवन की बड़े मजेदार है लेकिन कहा कि यदि जीना नहीं आए जो जीवता आवडे तो नहीं तो परेशानी चे कहा कि यदि जीवन जीना नहीं आए तो पर तो भी पिगलेगा और नहीं कहा ओगे तो भी पिगलेगा जीवन में कुछ अच्छा करके जाओ तो भी जीवन खत्म होगा और कुछ नहीं किया, तो भी जीवन खत्म होना है, रिशीले में आपको कहना चाहता हूँ, जीवन में तीन चीजे डिश्टरब हो, ऐसा एग भी काम कभी मत करना, नमबर वन पहली बात, मन की सांति डिश्टरब हो, ऐसा एक भी काम नहीं करना, आप चाहिए उतन ज्ञान है आपके पास समझ है लेकिन आदमी वो समझ को अपलाई नहीं कर बाता है ज्ञान तो आपके पास बड़ा है बहुत ज्ञानी पंडित संसार में है लेकिन सास्थकार भगउन तो ने कहा कि सही माइने में ज्ञानी कौन जो उसको अपलाई कर बाता है जानने वाले त आपके पास नहीं है और इसलिए शास्तकार भूगंद ने कहा कि समझ लेना नंबर वन जहां मन की सांतिर डिस्टरब हो ऐसा एक भी काम नहीं करते हैं कि दो क्राइटेरिया बताए कि हम कैसे चेक करें कि हमारा मन सांथ है या नहीं दो परीक्साइ बताईए कहां आप सोने जाओ दो पांच मिनिट में निंद आ जाए तो समझना मन सांथ है और आप धर्म करने बैठो बिना डिस्टरबंस के धर्म कर पाओ तो समझ लेना मन सांथ है कहां कई क्राइटेरिया हो सकते हैं लेकिन मुख्य तया देखा जाए तो ये दो क्राइटेरिया है जब जब मन हमारा असांथ होता है सबसे पहली यदि कोई चीज डिस्टरब होती है वो हमारी निंद होती है कि आध से 50-600 साल पहले हम सुनते नहीं थे कि निंद के लिए भी गोली लेनी पड़िए रात को आठ बचते ते नौ बचते ते आधमी बिस्तर में जाता था लंबा होता था सो जाता था पूरे दिन की थकान, पूरे दिन का काम, पूरे दिन का व्यवहार, व्यवार, परिवार को सम्वालना, थोड़ा बहुत तपत्याग धर्म की आरादना, सम मिला करके उसका जीवन बड़ा सांती से चलता था, और इसलिए जब अभी विस्तर में जाता था, सांती से छोटे उपर हुआ है, वो आपकी निंद के उपर हुआ है, हज़ारो नहीं लाखो लोग संसार में ऐसे है, मैं कहता हूँ, करोडो लोग संसार में ऐसे है, जो सायद निंद के लिए गोली लेनी पड़ती होगी, निंद ना आती है, तहां कि मन की सांती डिश्टरपो, आप निंद के डिश्टरबन्स आ रहा है, हमारे यहां तो यहां तक लिखा गया, कि संसार में कोई चीज़ को नहीं संबालेा तो चलेगा, लेकिन मन को संबालेगा, तो सब संबालेगा, और इसलिए हमारे कहां कि एके साधे सबसदे सबसाधे सब जागा का ये एक क्या है मन है मन को संभाले वो डिश्टब नहीं होना चाहिए और इसलिए कहा कि पहली चीज़ आप चाहते हो कि आपका जीवन अच्छा चले आपके जीवन में सुक सांती समाधी बनी रहे तीन चीज़े डिश्टब हो ऐसा एक भी काम जीवन में न करे पहला मन की सांती डिश्टब हो ऐसा कुछ नहीं हो पहला आगात मन का होता है निंद के उपर और दूसरा आगात मन का होता है धर्मक्रियाओ को आज 90% लोगों की ये सिखाया थे मारा साब माला गिनते है तो मन नहीं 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 99% लोगों की ये सिखाया थे मारा साब मंत्र जाब करते हैं नवकार मंत्र गिनते हैं गुर्भगवन्द ने बड़े भाव से बड़े प्यार से बड़ा सिद्ध मंत्र दिया है है लेकिन उसका रिजल्ट नहीं मिलता नहीं मिलेगा जब तक मन जुडेगा कि जहां जहां धर्म करतें करतें मन में disturbance आता हो कि मनद्ध होता हो समझ लेना कहीं न कहीं मन की औसाँति हो जाए ऐसे काम हमने किये हैं दूसरी बार, कहा के सरीर की स्वस्थता डिष्टब हो, ऐसा एक भी काम नहींगा, जहां आपका सरीर बिगड़ रहा हो, कि हमारा सरीर बिगड़ रहा है, हमारा सरीर खड़ाब हो रहा है, हमारा सरीर बरबादी की और आगे बढ़ रहा है, और एक व्यसन ऐसा है, जो आपके सरीर को खत्म कर देता है, आपको पता है, जब कोई भी व्यक्ति, तब माकू की कोई भी प्रॉड़क्ट लेता है, पहले तो छोटे अक्सरों में लिखा जाता था, लेकिन आज सरकार ने ये नियम बना दिये है, 50%, 60%, 75% तक हिस्से में ये लिखा जाता है, कि तब माकू से करकरोग होता है, कैंसर होता है, मैं आपको गहता हूँ कि आप आत्मा की फिकर न करो, कोई बात नहीं, पर जो ये महामूला सरीर मिला है, उसको तो संभाल लो, आत्मा के राग वेस को छोड़ो, आत्मा के सद्गुण दुर्गुणों को साइड में रखो, मैं कहता हूँ इतना तै कर लो, जीवन में सरीर बिगड़े ऐसा एक भी काम न करेंगे, कम से कम सरीर को तो संभालेंगे, जो सरीर से धर्म आराजना हो सकती है, जो सरीर से तपत्याग हो सकता है, जो सरीर से हम परमात्मा की भक्ति कर सकते है, जो सरीर से गुरु की वयावज हो सकती है, जो सरीर हमें धर्म के एक्षित्र में आगे बढ़ा सकता है, जो सरीर हमारे जीवन को सुलब बना सकता है, हमारे जीवन को सरल बना सकता है, वो सरीर को तो कम से कम संभाल लोगा, आपको पता है, एक सरदर्द होता है, छोटा सा सरदर्द, आदमी का जब तक वो ठीक न हो सब्सक्राइब तो धर्म की साधना आराधना होगी तो धर्म कर पाओगे वरना वो भी नहीं होगा रिसी ले कहा के तीर सीजे डिस्टप हो ऐसा एक भी काम नहीं करना सबसे पहले नमबर में मन की सांती दूसरे नंबर में शरीर का स्वास्ति मत करो ऐसा का वियसन सुरू तो बहुत जल्दी हो जाते हैं लेकिन वो खतम नहीं होते आपको खतम कर डालते हैं वो खतम नहीं होते हैं वो नहीं निकलते आपके जीवन को खतम कर डालते हैं और इसलिए मैं कहता हूँ आप आत्मा को न संभालो आपकी मर्जी कम से कम सरीर को संभाल लो बहुत सुलब हो जाएगा जीवन आपके और तीसरी बात करें का मन की सांत्री डिश्टब हो ऐसा कोई काम नहीं करना का सरीर का स्वास्त डिश्टब हो ऐसा कोई काम नहीं करना और तीसरे नंबर में कहा कि समझ लेना परिवार का स्नेह डिश्टब होता हो ऐसा एक भी काम नहीं करेगा जा परिवार को ये फिल होता हो कि व्यापार की वज़ा से आप हमें समय नहीं दे पाते कही न कई स्नेह तूटता हो को वहां कही न कही समझ लेना कि हमें वो काम के उपर कुछ न कुछ अबजेक्शन लेकर के उसको कुछ न कुछ चैंज करना पड़िए कुछ न कुछ बदलना पड़िए परिवार का स्ने हं डिष्चप नहीं होना चाहिए और इसलिए हमारे हाँ परंपरा थी समुह भजन और समुह भोजन परिवार को संबालने के लिए परिवार को सुरक्सित रखने के लिए परिवार को विवस्तित रखने के लिए हमारे हाँ पे दो परंपराय चलती थी समुह भजन और समुह भोजन कहा जाता था कि परिवार के स्नेह को टिकाय रखना है तो भजन साथ में करो और भोजन साथ में करो आपको पता है पहले का एक समय यह होता था जब पूरा परिवार साथ में मिल करके परमात्मा की अश्ट प्रकारी पूजा करने के लिए मंदिर जाता था बेटा, माता, पिता, परिवार साथ में मिल करके सुवा सुभा तयार हो करके परमात्पा की अश्टर प्रकारी उजा करने के ले निकलते थे मैं आपको कहता हूँ हमारे आपरंपर आथी समूह भजन और समूह भोजन भोजन साथ में होता था आज तो साइद पता नहोता बेटे का भुजन का टाइम अलग है पिता का टाइम अलग है माता का टाइम अलग है बेटी का टाइम अलग है साइद डाइनिंग टेबल में भी आप इकटे होकर के बैठते होकर नहीं बैठते हो यह एक बड़ा सवाल कई घर में आज भी परंपरा मोजुद है एक टाइम का भोजन साथ में करना लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूँ कि परिवार के इस नहे को बना करके रखना है उसको निरंतर रखना है दो चीजे सुरू कर देना समुह बजन समुह भोजन हफते में आप रोज नहीं जा सकते कोई बात नहीं हफते में एक दिन ऐसा बनाओ कि परिवार साथ में मिलकर के परमात्मा के समिप जाएगा परमात्मा के पास जाएगा परमात्मा की भक्ती करने के लिए जाएगा हफते में एक दिन ऐसा बनाओ जहां हम परमात्मा के साथ-साथ गुरु को भंदन करने के लिए भी परिवार के साथ जाए समुभजन, समुभजन ये आपके परिवार के स्नेह को निरंदर रखेगा और इसलिए मैं आपको कहना चाता हूँ समझ लेना ये सांती, स्वास्ते और स्नेह डिश्टब नहीं होने चाहिए जो भी कारिय से आपको लगता हो आपका जीवन है आप जो करना है करो लेकिन ये इतना तय जरू कर लेना यदि अपने जीवन को बचाना है मैं एक भी काम ऐसा नहीं करूँगा जहां मन की सांती डिश्टब होती हो मैं एक भी काम ऐसा नहीं करूँगा जहां मेरे सरीर का स्वास्त डिश्टब होता हो और मैं एक भी काम ऐसा नहीं करूँगा जहां परिवार का स्नेह डिश्टब होता हो देख लेना जीवन में चमतकार घटित हो जाए झाल